Hello everyone, welcome to Selenium tutorial. आज हम देखेंगे कि कैसे हम Robot क्लास को यूज़ करते हैं और Robot क्लास को हमें यूज़ करने की ज़रूरत क्यों पड़ती है। Selenium जो है वो हमेशा यूज़ होता है सिर्फ वेब बेस्ड एप्लीकेशंस के लिए, लेकिन कभी-कभी कुछ काम के लिए हमें डेस्कटॉप बेस्ड एप्लीकेशंस को भी यूज़ करना पड़ सकता है। जैसे हमने पहले देखा था, हमने अलर्ट्स को हैंडल किया था, वो ब्राउज़र अलर्ट्स थे। लेकिन अगर आपके सिस्टम में ऐसे अलर्ट्स हैं जो विंडोज़ बेस्ड अलर्ट्स हैं, तो आपको उसको हैंडल करने के लिए Robot Framework का यूज़ करना पड़ेगा। Let's say हमारे पास सेम एक फाइल है जैसे हमने यूज़ की थी Testing डॉट एच टी एम एल। हम यहाँ पर अलर्ट को एक्सेप्ट कर रहे थे, लेकिन इसको अगर हम Robot क्लास से हैंडल करना चाहें, let's say ये जावास्क्रिप्ट अलर्ट नहीं है, ब्राउजर अलर्ट नहीं है, इसको अगर हम Robot क्लास से हैंडल करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। Robot क्लास का ये एडवांटेजेस है, लेकिन इसके डिसएडवांटेज ये है कि मान लो कि आप कुछ भी एक्शन परफॉर्म कर रहे हैं, तो ये एक्शन परफॉर्म करते हुए let's say आप एस्केप कर रहे हैं इसको, हमने इसको एस्केप कर दिया, तो उस टाइम पे आपका जो फोकस है विंडो का वो इस पर्टिकुलर ब्राउजर पे होना चाहिए। जब हम टेस्ट सूट रन कर रहे होते हैं डिफरेंट मशीन्स पे, जो हमारी यहाँ पर कोई यूजर इंटरेक्ट नहीं कर रहा होता, तब तो ये आसान होता है। लेकिन मान लो कि आप Automation चला रहे हैं अपनी मशीन पे ही और वो यूजर उस पर इंटरेक्ट कर रहा है, तब Selenium आपको कोई प्रॉब्लम नहीं देता, लेकिन Robot क्लास से आपको ये प्रॉब्लम आती है। तो let's say हम एक टेस्ट केस एग्जीक्यूट करते हैं, फिर से एक क्लास फाइल बनाएंगे, टेस्ट Robot, Testing Robot लिख देते हैं इसे, स्पेलिंग ठीक करेंगे। यहाँ पर मैं अपना मेन मेथड बनाऊंगा। अब इस मेन मेथड में हम पहले की तरह एक वेब ड्राइवर का ऑब्जेक्ट जो हमने पहले करा था वो हम कॉपी कर लेते हैं। Let's say ये हमने उठाया, पहले हमने सिस्टम सेट प्रॉपर्टी किया क्रोम ड्राइवर के पाथ देने के लिए, वेब ड्राइवर को हमने एक इनिशियलाइज किया क्रोम ड्राइवर से, और हमेशा नेविगेट कर रहे हैं हम Testing डॉट एच टी एम एल पर नेविगेट करेंगे अब की बार हम। तो ये हमने यहाँ पर ये वैल्यूज दी हैं। अब इसके बाद जो है आप कहेंगे कि मुझे क्लिक करवाना है उस पर्टिकुलर अलर्ट पे, जो हमारा अलर्ट था find by element by dot I D. अब मेरा अलर्ट का आईडी है अलर्ट और डॉट क्लिक। अब उसको मैं पहले क्या कर रहा था, driver dot switch to dot alert और फिर उसे एक्सेप्ट कर देता था, लेकिन अब मुझे वो एक्सेप्ट नहीं करना। अब मुझे क्या करना है, ड्राइवर डॉट स्विच टू की नहीं करना है और ना मुझे ड्राइवर यूज करना है, मुझे एक Robot क्लास का ऑब्जेक्ट इनिशियलाइज करना है। ये मैं JAVA डॉट ए डब्ल्यू टी से इंपोर्ट करूंगा और यहाँ पर इसको ट्राई कैच में डालने के बाद मैं इसको कहूँगा R B dot key press. मैं एक प्रेस करवाऊंगा की को, जो मेरी एस्केप की है, की इवेंट डॉट वी के अंडरस्कोर एस्केप। तो मैंने यहाँ पर इसे एस्केप करने के लिए कह दिया। तो अब मैं क्लिक करता हूँ, let's say इसमें हम एक स्लीप डाल देते हैं, जस्ट इसलिए कि हमें पता चले कि वो एक्चुअल में एस्केप हो रहा है। इसको भी ट्राई कैच में डालेंगे और एग्जीक्यूट करा देते हैं। अब जो मेरा ब्राउज़र ओपन होगा, इसके लोड होने के बाद ये क्लिक करेगा और यहाँ पर अगर मेरा माउस का फोकस इसी ब्राउज़र पे है तो, तो मेरा ये एक्शन परफॉर्म होगा, वरना नहीं होगा। अभी मैं इसको इसी ब्राउज़र पे ही फोकस रख रहा हूँ। आगे हम देखेंगे कि अगर मैं ब्राउज़र पे फोकस नहीं रखता तो क्या होता है। 10 सेकंड का स्लीप है और फोकस मेरा यहीं पर है, तो 10 सेकंड के बाद ये चला गया, एस्केप हो गया, क्योंकि मेरा फोकस यहीं पर ही था। अब let's say मैं इसको दोबारा से एग्जीक्यूट करता हूँ, पुराना ब्राउज़र ये वाला क्लोज कर देते हैं हम लोग सारे ब्राउज़र्स। तो यहाँ पर जो ये है ये ओपन हो रहा है। जब अलर्ट खुलेगा अब हम फोकस चेंज कर देंगे। तो ये अभी ये लोड हो रहा है।
लोड होने के बाद क्लिक होगा और जैसे ही क्लिक होगा वहाँ पर जो स्लीप लगा हुआ है उतने स्लीप में हम फोकस को चेंज कर देंगे। Let's say हम एक्लिप्स पे फोकस चेंज करेंगे। ये खुल गया, हमने एक्लिप्स खोल दिया। अब 10 सेकंड के बाद एस्केप प्रेस होगा और क्योंकि फोकस चेंज हमने एक्लिप्स पे कर दिया था तो एस्केप से उसने कंसोल को एस्केप कर दिया। जो कंसोल यहाँ खुला हुआ था उसने इसको एस्केप कर दिया। तो हमारा फोकस उसी जगह पे होना चाहिए, वरना वो एक्शन कहीं पर भी डेस्कटॉप पे परफॉर्म हो सकता है। तो इससे बाहर आएँगे। तो अभी हमने देखा कि कैसे हम Robot क्लास को यूज कर रहे हैं, कैसे इसको इनिशियलाइज कर रहे हैं और क्या इसके बेसिक एलिमेंट्स हैं। इससे हम और भी बहुत ऑपरेशंस परफॉर्म कर सकते हैं, जैसे फाइल अपलोडिंग हो गया, या फिर आप कुछ और डेस्कटॉप बेस्ड एप्लीकेशंस पे क्लिक करवाना चाहते हैं, पर ऑफकोर्स फोकस आपका सेम रहना चाहिए। अभी के लिए इतना ही, पर आगे हम देखेंगे कि कैसे हम इस पे फाइल अपलोड करके और उसके अंदर क्या-क्या कॉम्प्लिकेशंस आती हैं और क्या-क्या कीज हम अलाउ कर सकते हैं प्रेस करने के लिए, क्या-क्या सब, क्या सारी कीज अलाउड है या क्या इसकी लिमिटेशंस और हैं। तो अभी के लिए इतना ही, thank you.